नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। यूएई में मेरा मानना है कि ब्लू कॉलर जॉब के को छोड़कर बाकी के जितने भी कैटेगरी के जॉब हैं सब रेंट से रहते हैं, शेयरिंग में रहते हैं, फ्लैट से रहते हैं, अच्छा पैसा कमाते हैं, अलग अलग डिपेंड करता है सैलरी पे। लेकिन वहाँ पे आप किराएदार के तौर पे रह रहे हैं तो आपके पास, आपको पता है Dubai rent rental law, Dubai rental law 2007 में कुछ आपको अधिकार दिए गए हैं, कुछ पावर दिए गए हैं कि आपके, अगर आप किराएदार के रूप में रह रहे हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यूएई एक ऐसी कंट्री है कि आपका पहले एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट हो गया मान लीजिए एक साल का, ठीक है, तो एक साल के दौरान आपका प्रूफ है, आपको वो निकाल नहीं सकता आपका मकान मालिक। अगर मकान मालिक की तरफ से कुछ गलती होती है या वहाँ पे कुछ परेशानी होती है, समस्याएं आती है, समस्याएं कैसे, मान लीजिए आप अपने फ्लैट में रह रहे हैं, पड़ोसी परेशान कर रहा है, शराब पीना या फिर कुछ और भी गलत जो आपको लगता है कि हमारी सुरक्षा के लिए खतरा है, हम डिस्टर्ब हो रहे हैं, मेंटली डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो उस दौरान आपके पास क्या अधिकार हैं, क्या आप कर सकते हैं। रिलेटेड रेंट से रिलेटेड बात कर रहा हूँ कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, उसका समस्या का समाधान करने की सोचें और आप क्या कर सकते हैं। जी हाँ, बहुत जगह आपने देखा होगा कि आपने जहाँ पे रूम ले रखा है वहाँ पे और भी लोग आ जाते हैं, फालतू वाले या पड़ोसी आ जाते हैं, या आपके गाड़ी के नीचे गैराज है वहाँ पे लोग बैठे रहे हैं, शराब पार्टी वगैरह वगैरह, कई समस्याएं एक्स वाई जेड जो नहीं होना चाहिए आपकी नज़रों में वो हो रहा है, तो आप, आपको लगता है आपको मेंटली डिस्टर्ब होते हो, आप फैमिली वाले हो, आप अच्छा काम कर रहे हो, अब वो नहीं चाहते आपकी ऐसा अपने सिस्टम में हो, क्योंकि आप वहाँ पे पैसा दे के रह रहे हो, तो आपके कुछ सुरक्षा के अधिकार आपके बनते हैं, वो आप क्या क्या अधिकार हैं डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, फेसबुक पेज वाले पेज को फॉलो कर लें ताकि आपको यूएई से रिलेटेड से इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बता दूं दुबई का जो रेंटल लॉ है 2007, जी हाँ, उसमें कानून नंबर 26 में एक प्रावधान किया गया है। बता दूं किराएदार और मकान मालिक के बीच में, जी हाँ साथियों, किराएदार और आ, मकान मालिक के बीच में एक समझौता हुआ है। वो समझौते में पूरी बातें बताई गई। क्या बताइए, मोटी मोटी मैं बता दूं कि आपने, आप एकदम शांत वातावरण चाहते हैं, आपने जहाँ पे रह रहे हैं आपको नहीं चाहिए कि शोर शराबा हो, शोर शराबा वो नहीं कि नीचे से रोड है, वो तो होगा, लेकिन मकान के अंदर कोई भी शोर, आप शांत माहौल चाहते हैं। आप जिस एरिया में रह रहे हैं, जितने टाइम का अग्रीमेंट हुआ है, आपका मकान मालिक चाह के भी वहाँ फेरबदल नहीं कर सकता। ये अधिकार यूएई सरकार ने नहीं दिया है। मकान मालिक की मैं बात कर रहा हूँ कि वो नहीं कि आप रेंट में रह रहे हैं और वो तीसरे दिन आके नहीं जी ये इधर हम कलर करेंगे, इधर ये करेंगे, ये बेड ऐसे रखो, हम यहाँ पे ये करने वाले हैं, बिल्कुल भी उनको अधिकार नहीं है वो चीज़ करें, क्योंकि ये आपका अग्रीमेंट के तहत आता है कि वो कुछ नहीं कर पाएगा जब तक आप उसमें रह रहे हैं लीगल तरीके से। जी हाँ, ये कानून 770 के अनुच्छेद एक में ये बातें बताई गई हैं कि पट्टाधारी जिसका मकान मालिक है वो भी ये चीज़ें चाह के नहीं कर सकता जब तक आप उसमें रह रहे हैं। आपके अधिकार हैं वो मकान, वो जब तक आपका वो एग्रीमेंट हुआ है उसके मालिक आप हो, नहीं कि मकान का मालिक है वो आके वहाँ पे अपनी मनमर्जी नहीं चला सकता। आप उसमें रह रहे हैं, आपका एरिया है, आपकी उसमें चलेगी। जी, उस दौरान अगर उसमें कुछ गड़बड़ी होती है तो उसकी जिम्मेदारी मकान मालिक की होती है। समझ रहे हो बात को? जैसे कोई भी जो आप नहीं चाहते वो वहाँ हो रहा है, जो आप नहीं चाहते वो वहाँ हो रहा है, इसकी जिम्मेदारी मकान मालिक की है। अगर आप चाहते हो कि वैसा नहीं हो और मकान मालिक को आपको बताना होगा, जी हाँ, अगर मकान मालिक को आप बताते हो और उसके बावजूद भी वो सुनवाई नहीं करता है तो आपके पास क्या अधिकार है, वो भी अधिकार इसमें बताए गए हैं। देखिए मैं बता दूं, जैसे आप रह रहे हो वहाँ पे कोई सुविधाएं हैं, जैसे स्विमिंग पूल हो गया, जिम हो गया, खेल का मैदान हो गया, स्वास्थ्य क्लब हो गया, कार पार्किंग की जगह हो गई, अन्य कोई भी सुविधाएं हैं, वो आपको पूरा अधिकार है उनको इस्तेमाल करने की। ये आपका मकान मालिक ये नहीं बोल सकता ये जिम आप नहीं यूज़ ले सकते, ये पुस्तकालय नहीं यूज़ ले सकते, या फिर ये ये चीज़ें मतलब यहाँ गाड़ी पार्क नहीं कर सकते, ये वो नहीं बोल सकता। जी हाँ, ये पूरे अधिकार आपको यहाँ पे दिए गए। आपको लगता है कि आपके या आप में कुछ प्रॉब्लम है या आपको ये सुविधाएं नहीं मिल पा रही है या आपका एक सोसाइटी है यूएई में, तो आपने देखा होगा यार एक बड़ी बिल्डिंग है उसमें 100, 150, 200 फ्लैट है, ठीक है, वहाँ पे कुछ आ, मतलब जो गलत हो रहा है, जो आपकी सोसाइटी को अच्छा नहीं है, तो पूरी सोसाइटी मिलके उनका मालिक है, उनसे आप मिलिए, उनसे बात करिए, आपकी समस्या का समाधान उनके सामने आप रख सकते हैं कि ऐसे नहीं होना चाहिए, इसको सुधार करें, हमें मानसिक टेंशन हो रही है, मेंटली डिस्टर्ब हो रहे हैं, हमारे परिवार की सुरक्षा खतरे में वगैरह वगैरह। फिर भी अगर वो नहीं मानता है, मकान मालिक सुनवाई नहीं करता है, आप दुबई में रेंटल डिस्प्यूट, जी हाँ साथियों, वहां पे आप शिकायत कर सकते हैं मकान मालिक के खिलाफ। ये बढ़िया ऑप्शन है आपके पास। और मकान मालिक के खिलाफ शिकायत करने का मतलब ये नहीं होता कि वो आपको निकाल देगा, क्योंकि आपके पास अग्रीमेंट है और अग्रीमेंट के हिसाब से वो आपको नहीं निकाल सकता जब तक आपका अग्रीमेंट खत्म नहीं हो जाता। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रख सकते हैं। बहुत सारे लोगों के फैमिलीज जो होती हैं उनके प्रॉब्लम ऐसी आ सकती हैं, तो वो थोड़ा घुटन सी महसूस करना, मतलब हालांकि वे में ऐसा नहीं होता, फिर भी अगर होता है तो ये जनरल नॉलेज के लिए आपके वीडियो मेरे हिसाब से काम आने वाला है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।